So hey guys welcome back to my YouTube channel मेरा नाम है गौरव। तो आज मैं आप सभी के लिए न्यू i20 का real life walk around review लेके आया हूँ। न्यू i20 को ग्लोबली रिवील कर दिया गया है। न्यू i20 में आपको मिलती है साइंसियस स्पोर्टीनेस डिज़ाइन फिलोसॉफी जिससे इसको मिलता है फुल ब्लोन स्पोर्टी हैचबैक का डिज़ाइन। इस सेगमेंट में इतनी स्पोर्टी लुकिंग, मस्कुलर लुकिंग और प्रीमियम लुकिंग हैचबैक कार अभी तक लॉन्च नहीं हुई है। तो आज हम इसकी सारी डिटेल कवर करने वाले हैं। इंटीरियर देखेंगे कितना स्पेसियस है, रियर का डिज़ाइन कितना चेंज किया गया है, बूट स्पेस कितना बढ़ाया गया है, आज हम सब कुछ डिटेल में देखेंगे। न्यू i20 में जितनी भी डिटेलिंग की गई है वो आपको काफ़ी प्रीमियम टच के साथ मिल जाती है। काफ़ी सारी जगह आप देख सकते हैं इसमें ग्लॉस एलिमेंट का यूज़ किया गया है जो कि इसको बनाती है काफ़ी प्रीमियम हैचबैक। और उसके साथ साथ ये इंडिया की फर्स्ट कनेक्टेड हैचबैक कार भी है। रियर का डिज़ाइन देखिए कितना बल्कि बनाया गया है, बूट स्पेस काफ़ी बढ़ाया गया है इसमें और उसी के साथ साथ सेकंड रो की सीटें भी काफ़ी अच्छी बनाई गई है। तो अगर आप विंडो ग्लास एरिया की बात करेंगे तो वो काफ़ी बड़ा बनाया गया है और Hyundai इसको internationally as a hybrid version भी लॉन्च करने वाली है। और वहीं आपको इंडिया में नॉर्मल आईसी इंजन देखने को मिल जाता है। म्यूज़िक में आपको बोस के एट स्पीकर साउंड सिस्टम आपको ऑफर किया जाएगा। बाकी जो आपको सारे एलॉय व्हील्स का डिज़ाइन है आपको क्रेटा इंस्पायर्ड मिलेगा। रियर में आप देखेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रीमियम एलिमेंट्स हैं, लेकिन जो मैंने आपको कहा था कि i20 जो सबसे पहले डिज़ाइन फिलोसॉफी है बहुत ज़्यादा अपीलिंग लुक देती है। साइड से अगर आप देखेंगे अपीलिंग आपको अच्छा लगेगा, लेकिन अगर फ्रंट से आप देखेंगे तो आपको एक सिडान का लुक देखने को मिलेगा। आप मुझे कमेंट सेक्शन में अभी बताइए कि आपको इसका डिज़ाइन कैसा लग रहा है। सिडान का लुक इसमें ज़रूर दे दिया गया है, एक अपीलिंग लुक ज़रूर लग रहा है। फ्रंट में अगर आप देखेंगे तो काफ़ी सारा ग्लॉस एलिमेंट यूज़ किया गया है। साइड में इतना क्रोम वर्क नहीं किया गया है। सी पिलर में आपको क्रोम और ग्लॉसी एलिमेंट का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। एक एंगुलर थीम देती है इसको। और यहाँ पर आप देखेंगे क्रोम एलिमेंट्स, एक प्रॉपर पियानो बैक फिनिश का यूज़ इसमें देखने को मिलेगा। जो आपको रैप्ड आउट टेल लैम्प्स मिलते हैं वो बहुत ही अच्छे लगते हैं। ये आपके बूट में भी इंटीग्रेटेड किए गए हैं और सी पिलर में भी आपको पार्शियली देखने को मिलता है। i20 की बैजिंग आपको राइट साइड में देखने को मिलती है और अगर आप डिटेलिंग देखेंगे तो डिटेलिंग भी काफ़ी प्रॉपर तरीके से आपको दिख जाती है इसमें। आपको जो यहाँ जिसका real life walk around review देखने को मिल रहा है थोड़ा सा आपको अच्छा इन डेप्थ दे देगा अगर आप लोग i20 लेने की सोच रहे हैं या फिर i20 में इंटरेस्टेड है। इंटीरियर्स में अगर आप लोग आएंगे तो मैंने आपको ये मिरर कर दिया गया है ताकि आप लोग थोड़ा बेहतर तरीके से समझ पाएँ। इंफोटेनमेंट जो आपको इसमें मिल रहा है वो 10.25 इंच का मिल रहा है जो कि हॉरिजेंटली प्लेस किया गया है।
हॉरिजॉन्टल आप पूरी लाइंस को देख सकते हैं, जो कि कहीं ना कहीं ऑडी इंस्पायर्ड हैं। बोस का आपको इसमें एट स्पीकर यूनिट देखने को मिलता है, जिसके साथ आपको सब वूफर भी मिलेगा। इंटीरियर्स के जो कलर कॉम्बिनेशन है, वो भी आपको इसमें बहुत सारे देखने को मिलेंगे, लाइटनिंग वगैरह। जो आप ये आगे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर देख रहे हैं, ये आपको इंडिया में डिजिटल मिल जाएगा, लेकिन ज़्यादा बड़ा नहीं मिलेगा। लेकिन इंफोटेनमेंट जो आपको टॉप मॉडल में है, वो 10.25 इंचेस की मिलने जा रही है। वायरलेस चार्जिंग आपको इसमें मिल जाता है। एक तरीके से काफ़ी अच्छा डिज़ाइन है। और स्पेसिंग की अगर बात करते हैं तो सबसे पहले ज़रूरी होती है गाड़ी की चौड़ाई, और जो पुरानी i20 है उसकी जो चौड़ाई थी वो थी 1734 mm और इसकी जो चौड़ाई है वो है 1750 mm जो कि बढ़ा दी गई है, जिससे आपको शोल्डर स्पेस काफ़ी अच्छा मिल जाता है। साउंड डिपार्टमेंट जो इसका हैंडल कर रहा है वो है बोस, जो कि काफ़ी अच्छी साउंड क्वालिटी आपको देखने को मिल जाती है, जो कि आपको सेल्टॉस से देखने को मिलती है। और ओवरऑल जो इसका इंजन डिपार्टमेंट हैंडल कर रहा है, वन लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन जो कि एक अच्छी परफॉर्मेंस देता है। 1.2 लीटर का पेट्रोल इंजन और 1.5 लीटर का डीजल इंजन भी आपको इसमें देखने को मिलता है। स्टीयरिंग जो आपको इसमें मिलता है वो एक डी कट डिज़ाइन नहीं मिलता है। कॉस्ट कटिंग जो है यहाँ पे कर दी गई है, लेकिन अगर डी कट डिज़ाइन होता स्टीयरिंग का तो और भी अच्छा हो जाता। टॉप मॉडल में आपको छः एयर बैग दिए जाएंगे, A B S, E B D और गाड़ी की जो रोड प्रेजेंस है वो भी मुझे काफ़ी अच्छी लग रही है। आप मुझे बताइए कि आपको इसकी रोड प्रेजेंस कैसी लग रही है। इंटरनेशनली जो i20 आती है वो काफ़ी सारे फीचर्स के साथ आती है। Autonomous braking, smart cruise control. India में इतना इनका यूज़ है नहीं, तो आपको बेसिक फीचर सारे देखने को मिल जाएंगे। आप लेदर रैप स्टीयरिंग व्हील आप इसमें देख सकते हैं। अल्ट्रोज़ और i20 का लुक काफ़ी टक्कर देता है एक दूसरे को, लेकिन पर्सनली मुझे i20 का लुक ज़्यादा अच्छा लगा। बी पिलर जो आप इसमें देखेंगे वो एक ग्लॉसी मटेरियल नहीं है, वो एक मैट मटेरियल है। एक अच्छा रियर का डिज़ाइन आपको इसमें देखने को मिलता है। स्पॉइलर जो है वो आपको पियानो ब्लैक फिनिश में देखने को मिल जाता है। शार्क फिन एंटीना आपको इसमें मिल जाता है। अभी जो है इसकी बहुत सारी डिटेल कवर करनी है। ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिल जाता है वो पहले की i20 की तरह ही मिल जाता है। 165 mm का ग्राउंड क्लियरेंस आपको इसमें मिल जाता है। DRL का डिज़ाइन नो डाउट बहुत अच्छा लगा। फ्रंट का डिज़ाइन आपको कहीं ना कहीं थोड़ा वेलोस्टर से डिज़ाइन किया गया है। ये वही डिज़ाइन है जो आपको ऑटो एक्सपो में भी देखने को मिला था। और रियर की सीट जो है आपको कुछ ऐसी देखने को मिलेगी। रियर से काफ़ी बल्कि लगती है i20। बूट स्पेस मैंने आपको पहले ही बता दिया था, 351 लीटर का बूट स्पेस आपको इसमें देखने को मिल जाता है, जिसमें आप 40-60 का ऑप्शन देख सकते हैं। एक अच्छा अपग्रेड गाड़ी में किया गया है। अंदर आप आर्म रेस्ट देख सकते हैं और आप देख सकते हैं आपको काफ़ी जगह में ग्रीन इंसर्ट देखने को मिलेंगे, जो कि लाइम ग्रीन इंसर्ट्स हैं। दूसरी ओर आपको जो सनशेड्स मिलते हैं वो भी एक प्रॉपर साइज़ के हैं।
लेकिन फ्रंट के जो डैशबोर्ड में आपको हॉरिजेंटल स्लैब्स मिलते हैं, ये काफ़ी सब्जेक्टिव डिज़ाइंस है, क्योंकि काफ़ी लोगों को पसंद आएगा ये, क्योंकि ये ऑडी इंस्पायर्ड डिज़ाइन है। मुझे भी कुछ हद तक काफ़ी पसंद आ रहा है ये डिज़ाइन। अब मैं आपको ले जाता हूँ इसके कुछ और फीचर्स की ओर, जो कि बहुत लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे। मैं खुद एक्सपेक्ट कर रहा था कि आपको इसमें सनरूफ देखने को मिलेगा, पर इंटरनेशनल वर्जन में तो आपको सनरूफ नहीं मिल रही है, पर इंडिया में आपको सनरूफ मिलेगी या नहीं मिलेगी मैं ये आपको अपडेट करूँगा, क्योंकि काफ़ी सारी वेबसाइट जो है वो क्लेम कर रही है कि आपको इसमें सनरूफ मिलेगी। तो एक नज़र इसकी इंजन की ओर डालते हैं, जो कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ। हज़ार सीसी का टर्बो पेट्रोल इंजन मिलेगा, जो कि 99 bhp और 172 एनएम का टॉर्क मिलेगा। 1.5 लीटर का डीजल इंजन आपको इसमें मिलता है, जो कि क्रेटा और सेल्टॉस में भी दिया गया है। ये आपको फिक्स जियोमेट्रिक टर्बो चार्जर के साथ मिलेगा, यानी कि डी ट्यून इंजन होगा, जिसमें कि पावर कम करके 90 bhp कर दी है और जो मैक्सिमम टॉर्क जो कर दिया गया है इस गाड़ी का वो है 220 एनएम का। आपको केवल ये सिक्स स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ ऑफ़र किया जाता है ये इंजन अभी। जो इसका सबसे कम और सबसे सस्ता वर्जन का इंजन है वो है 1.2 लीटर का petrol V T V T Kappa series four cylinder engine, जो कि आप i20 और नियोस में देख ही चुके हैं, जो प्रोड्यूस करता है 83 bhp और 112 एनएम का टॉर्क। माइलेज जो आपको इस गाड़ी का मिल जाता है वो एक नॉर्मल तेरह चौदह का माइलेज मिल जाता है आपको। तो यार वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।